Welcome viewers, आज इस लेक्चर में हम लोग OrthographicProjection पढ़ेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये थ्री डी ऑब्जेक्ट है, कौन है इस ऑब्जेक्ट का हम लोग ऑर्थोग्राफिक में क्या करना है, थ्री डी को टू डायमेंशन टू डी में बनाना है पेपर पे। जैसे कि एज्यूम करते हैं कि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में रखा गया है। इस लेक्चर में हमें यही सीखना है कि हम इसका फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू कैसे ड्रॉ करते हैं। जैसे कि हमारे पास डिफरेंट टाइप का ऑब्जेक्ट है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये ट्रायंगुलर प्रिज्म है, ये रेक्टेंगुलर प्रिज्म हुआ। ये जो आप देख रहे हो इसका बेस कितना है, वन टू थ्री फोर, यानी स्क्वायर पिरामिड। ये आप देख रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव, यानी पेंटागोनल प्रिज्म। ये क्या है, सिलेंडर, ठीक है। तो और नेक्स्ट है हमारे पास है क्यूब। अब इसे हम देखते हैं कि फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू हम कैसे ड्रॉ करते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में। इससे हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। जो इसके बाद हम लोग जो भी लेक्चर में बनाएंगे प्रॉब्लम OrthographicProjection पे बेस्ड, वो हमारे लिए इजी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इनमें से कोई रैंडमली हम एक आ, कोई भी ऑब्जेक्ट चुन लेते हैं। सपोज that ये हमारा क्वाड्रेंट है, ठीक है। इस क्वाड्रेंट में आप देख रहे हो ये जो प्लेन है पीपी, आप देख रहे हो प्रोफाइल प्लेन, ये रहा हमारा वर्टिकल प्लेन और ये रहा हॉरिजॉन्टल प्लेन, ठीक है। तो सबसे पहले हम आते हैं, सपोज that मैंने सिलेंडर सेलेक्ट किया, ठीक है। आप देख रहे हो, अगर आप, ठीक है, राइट साइड में ऑब्जर्वर है, आप इधर से देख रहे हो, आप, ठीक है, इधर से अगर आप देखोगे, ठीक है, तो इसका जो प्रोजेक्टर हम ड्रॉ करेंगे बिल्कुल इस तरह से। अगर आप टॉप से ऊपर से देखोगे तो आप कौन सा एरिया देख रहे हो, ये सर्कुलर, ठीक है। अगर मैं इसे ड्रॉ करूंगी तो बिल्कुल ये इस तरह से ये ड्रॉ होगा। अगर आप इसे साइड व्यू यानी आप इधर से देखोगे तो क्या दिखेगा, आप देख सकते हैं। देखिए ये रहा, मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से, बिल्कुल इस तरह से। अब इसको जो हम बनाएंगे देखिए रेक्टेंगल बन रहा है। ये रहा क्वाड्रेंट। अब जैसे कि आप जानते हैं कि एचपी को क्या करते हैं हम लोग, 90 डिग्री से रोटेट कर देंगे। देखिए प्लेन पे बिल्कुल इस तरह से, और ये जो लाइन होता है वही है हमारा रेफरेंस लाइन एक्स वाई, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फ्रंट व्यू और ये रहा टॉप व्यू और ये है हमारा साइड व्यू। इधर से भी क्या करते हैं हम लोग, यहाँ से एक रेफरेंस लाइन ड्रॉ करते हैं एक्स वन और वाई वन, ठीक है। VP front view profile plane पे साइड व्यू और आपने देखा एचपी पे टॉप व्यू, इस तरह से बना, सिंपल, ठीक है, बहुत ही इजी है। अब जैसे कि हम अगर क्यूब की बात करें, ठीक है, अगर हम यहाँ पे क्यूब की बात करें, आप देख सकते हो ये रहा क्यूब। तो क्यूब का जो आप फ्रंट व्यू यानी देखिए इधर से देखोगे तो क्या बनेगा, ये स्क्वायर प्लेन। देखो एक सिंपल सा स्क्वायर प्लेन, मैं डिफरेंट पेन यूज करती हूँ यहाँ पे। देखो स्क्वायर प्लेन प्लेन बनेगा, ये इस तरह से रखा हुआ है, बिल्कुल इस तरह से। ये जो आप एरिया देख रहे हो, अगर इसका टॉप व्यू से देखोगे तो क्या दिखा, स्क्वायर प्लेन ही दिखेगा, ठीक है। इससे प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे तो बिल्कुल इस तरह से। और यही अगर साइड व्यू भी देखें तो साइड व्यू भी जो दिखेगा आप देख सकते हो यहाँ पे, वो भी क्या है, रेक्टेंगुलर ही दिखेगा इसका। तो प्रोफाइल प्लेन पे भी क्या बनेगा, रेक्टेंगल बनेगा। लेकिन जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे ट्रायंगुलर प्रिज्म है, अगर इसका हम फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू बनाते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट पे रख के, ठीक है, आप इधर से देख रहे हो तो आप देखोगे जो फ्रंट व्यू बनता है वर्टिकल प्लेन पे वो बिल्कुल उसका शेप होगा स्क्वायर, ठीक है, इस तरह से अगर रखें। लेकिन अगर टॉप से ऊपर से आप देख रहे हो तो आपका कौन सा पोर्शन दिख रहा है, ट्रायंगुलर। यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये ट्रायंगुलर बन जाएगा, बिल्कुल इस तरह से ट्रायंगुलर शेप। लेकिन अगर हम यहाँ से साइड व्यू से देखें तो आप देख सकते हो साइड व्यू से यहाँ से प्रोजेक्टर जाएगा, ठीक है, बिल्कुल इस तरह से एक पॉइंट यहाँ बनेगा और ये रहा यहाँ। देखो आप ड्रॉ करो, देखिए ये भी आपका क्या बना, ट्रायंगुलर ही बना। तो इसी तरह से सेम, क्योंकि जब आप इसे ओपन करोगे फ्रंट व्यू, साइड व्यू और ये रहा टॉप व्यू। अगर इसका हम बोल दे कि इसका जो सेंट्रल एक्सिस है, सेंट्रल एक्सिस इससे जो क्रॉस होके बेस से जाएगा, ठीक है, वो है पैरेलल टू एचपी। ये क्या था, अगर सेंट्रल एक्सिस में इसकी बात करूँ तो ये आपका एचपी का परपेंडिकुलर है, लेकिन अगर सेंट्रल एक्सिस इसका पैरेलल हो एचपी पे तो इसे हम इस तरह से रखेंगे, अगर इस तरह का केस हो, ठीक है। अगर इस केस में हम टॉप की बात करें, ऊपर से देखोगे तो यहाँ इस केस में क्या हो जाएगा आपका टॉप व्यू, यानी ये जो हॉरिजॉन्टल प्लेन है हमारा, यहाँ पर बनेगा, आप देखोगे रेक्टेंगल बनेगा। देखो टॉप व्यू क्या बना, रेक्टेंगल बना, ठीक है। अगर यहाँ से हम फ्रंट व्यू की बात करें, आप देख सकते हो ये वाला एरिया फ्रंट व्यू, इधर से देखो क्या बनेगा, ट्रायंगल, ये बनेगा हमारा ट्रायंगल। तो यहाँ बन जाएगा ये ट्रायंगल। अगर हम इधर से देखें साइड व्यू से तो ये भी तब भी बनेगा ये ट्रायंगल, क्योंकि देख सकते हो आप यहाँ एक प्रोजेक्टेड लाइन यहाँ आएगा, एक प्रोजेक्टेड यहाँ, यहाँ, और ये नीचे की ओर जाएगी, यहाँ से प्रोजेक्टर जाएगा नीचे, मिला देंगे। देखो ये जो है ये हो गया हमारा कौन सा व्यू, साइड व्यू, ठीक है, साइड व्यू, टॉप व्यू और ये रहा फ्रंट व्यू, ये जो आप देख रहे हो, ठीक है। अब देखिए ये कोन है, ठीक है, कोन का अगर हम, ठीक है, सेंट्रल एक्सिस जो है इसका वो परपेंडिकुलर है एचपी पे, इस तरह से ये एचपी प्लेन है, इस पर परपेंडिकुलर इस तरह से रखेंगे। अगर हमारा कहा जाए सेंट्रल एक्सिस जो है पैरेलल है एचपी पे, तो ये बिल्कुल इस तरह से हम इसे प्लेस करेंगे। क्वेश्चन को देखना है और किस तरह से ये बनेगा, उसके बाद हम पोजीशन ड्राइव करेंगे। अगर हम इस केस में रखें कि इसका सेंट्रल एक्सिस पैरेलल है एचपी का, ठीक है, तो आप टॉप व्यू यानी जो ऊपर से आप देख रहे हो इधर से, वो आपको क्या दिखेगा, एक रेक्टेंगल शेप बनेगा। आप इमेज यहाँ पर शैडो बनेगा, देखिए शैडो जो बन रहा है वो कैसा बन रहा है, रेक्टेंगल बन रहा है, ठीक है। तो प्रोजेक्टर भी क्या है, वही चीज़ होता है।
और इस केस में अगर हम साइड से देखेंगे तो ये एक सर्कल बनेगा, किधर, प्रोफाइल प्लेन पे। अगर इस तरह से रखें तो आप देख सकते हो, ठीक है, ये अब जो ट्रायंगल बन रहा है कौन से व्यू पे बन रहा है, प्रोफाइल प्लेन पे, यानी आप इधर से हमेशा राइट साइड से हो, ठीक है, एज्यूम करना है। अगर मेंशन ना हो तो, अगर क्वेश्चन में एरो दिया हुआ है तो समझ लीजिए वो फ्रंट व्यू को मेंशन कर रहा है, उस साइड से आपको फ्रंट से देखना है। यहाँ पे हम अगर बात करें, ठीक है, ऑब्जर्वर इधर है, तो ये जो बनेगा ट्रायंगल वो किस पे बनेगा, वीपी पे। और ऊपर से देखोगे, ठीक है, तो सर्कल बनेगा, टॉप व्यू बनेगा सर्कल, इस तरह से। और ये जो आप देख रहे हो एपेक्स, एपेक्स को हम पॉइंट से नोट करेंगे। और इधर से देखेंगे तो इधर भी क्या बनेगा, ट्रायंगल बनेगा हमारा प्रोफाइल प्लेन पर। सेम चीज हम यहाँ देखते हैं, ये हमारा क्या है, स्क्वायर है बेस, और ये रहा पिरामिड, ठीक है। इस पिरामिड की अगर हम बात करें, अगर इसका सेंट्रल एक्सिस परपेंडिकुलर है एचपी पे तो हम इस तरह से प्लेस करेंगे। अगर इसका सेंट्रल एक्सिस पैरेलल होगा एचपी पे तो हम इसको इस तरह से रखेंगे। आप इस तरह से अगर रखोगे तो देख सकते हो इसका सेंट्रल एक्सिस पैरेलल है एचपी और वीपी दोनों का। अगर ये इंक्लाइंड होगा तो, तो बिल्कुल इस तरह से रखेंगे, क्योंकि अब जो सेंट्रल एक्सिस जाएगा वो देखिएगा एंगल बनाएगा एचपी के साथ। हम यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए जो टॉप व्यू बनेगा वो क्या बनेगा, स्क्वायर बनेगा, उसका जो शैडो बनेगा वो स्क्वायर होगा। अगर हम फ्रंट व्यू की बात करें तो क्या बनेगा, ये फ्रंट व्यू कैसा है, ट्रायंगल, ये बनेगा ट्रायंगल, क्योंकि एपेक्स का पॉइंट यहाँ आएगा और बेस का पॉइंट आपका ये दोनों, आप इस दोनों पॉइंट्स को मिला दो तो ये हो गया ट्रायंगल, ठीक है। और इसका बेस जो होगा वो होगा स्क्वायर, और प्रोफाइल प्लेन जो बनेगा वो भी बनेगा हमारा ट्रायंगल। यहाँ आप देख सकते हो ये क्या है, सिलेंडर है, ठीक है। सिलेंडर का सेंट्रल एक्सिस अगर परपेंडिकुलर होगा एचपी पे तो बिल्कुल इस तरह से रखेंगे। अगर सेंट्रल एक्सिस पैरेलल होगा वीपी और एचपी का, ठीक है, तो इस तरह से रखेंगे। अगर ये इंक्लाइंड हो तो इस तरह से रखेंगे, क्योंकि ये जो सेंट्रल एक्सिस क्रॉस करेगा वो देखिएगा एंगल बनाएगा एचपी के साथ, ठीक है।
अगर इस ये केस हमारा तो टॉप व्यू कैसा दिख रहा है, सर्कल बनेगा। अगर हम फ्रंट व्यू की बात करूँ तो ये क्या बनेगा, रेक्टेंगल बनेगा। ठीक है, फ्रंट व्यू आप देख सकते हो। देखिए अगर हम यहाँ से ये प्रोजेक्टर हमारा ड्रॉ होगा, रेक्टेंगल बनेगा। ठीक है, और साइड व्यू अगर दस देखेंगे तो प्रोफाइल प्लेन पे ये रेक्टेंगल बनेगा। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने देखा कि फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू का शेप अगर हम डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट को लेते हैं तो डिफरेंट होता है। ठीक है, अगर यहीं पर स्फेयर होता तो उसका फ्रंट व्यू, साइड व्यू और टॉप व्यू तीनों क्या होगा, सर्कल होगा। ओके, टू डी में क्या हो जाएगा, सर्कल। Okay, thank you.